सभी किसान भाइयों को नमस्कार। स्वागत है आपके YouTube channel kisan parivar में। किसान भाइयों, आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। किसान भाइयों, आज का हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो ड्रैगन फ्रूट्स में आपको बारिश के टाइम में किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए या फिर प्लांटेशन करने से पहले आपको किस चीज़ों का ध्यान रखें जिससे कि बारिश के समय में आपका जो फार्म है वो सफ़र ना करे। और इसी बीच में हमारे पास कई किसान भाइयों की क्वेरीज आ रही है प्लांट से लेके और वैरायटी को लेके, तो मुझे लगा कि इस चीज़ को हमें कवर करना चाहिए क्योंकि अभी ये जो टाइम है वो प्रिपरेशन का है। सभी लोग प्लानिंग करेंगे, बारिश धीरे-धीरे समाप्त हो रही है सभी एरियाओं में, तो अब सभी लोग प्लानिंग करेंगे न्यू ईयर की, यानी कि न्यू फार्म प्लांटेशंस की। तो बहुत सारे किसान भाइयों के मन में कई सारे सवाल हैं वैरायटियों को लेके कि कैसी वैरायटी चूज़ करें। और अगर हमारे यहाँ देखा जाए तो सबसे ज़्यादा अगर कोई किसी चीज़ के पीछे लगा हुआ है तो वो है फ्रूट का बेड साइज़। सभी को बड़ा फ्रूट प्रोड्यूस करना है, ये मानसिकता सभी की है। तो आज हम इस चीज़ को भी कवर करेंगे और वैरायटियों का कैसे चुनाव हो उस चीज़ को भी हम कवर करेंगे। किसान भाइयों, जो भी किसान भाई हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम है वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो हमारा जो पहला टॉपिक है वो है कि हमें प्लांटेशन कैसे करना है। देखिए, प्लांटेशन आप कीजिए और जो आप बेड देख पा रहे हैं इस वीडियो में, बेड के नीचे आप पानी भरा हुआ देख रहे हैं। ये तो बहुत कम बारिश है, लेकिन इससे भी कई ज़्यादा बारिश होती है, तो आपके बेड तक पानी नहीं जाना चाहिए। अब इसमें जैसे ही सितंबर एंड होगा, ये बारिश बंद होगी, हम हमारे प्लांट्स में फर्टिलाइज़र करने वाले हैं। जब फर्टिलाइज़र हम देंगे तो हमारा बेड और ऊंचा होगा। ये आप देख पा रहे हैं, ये हमारे वर्ड्स हैं और ये एक हफ्ते के अंदर कहीं ना कहीं फ्लावर ओपन हो जाएगा। ये हमारी वो सेकेंड बारी वैरायटीज़ हैं। ये दो पोल, जैसो कि मैंने आपको कुछ वीडियो में पहले बताया है, ये वो वैरायटी है जिसकी ग्रोथ बहुत अच्छी है और उम्मीद करते हैं इसका फ्रूट साइज भी डिफरेंट होगा अभी वाली वैरायटी से। हमारे पास लगभग 95-98% सी वैरायटी है और उसका फर्स्ट फ्रूट हमारा हार्वेस्ट हो गया है। हम 10 मंथ में हैं और 2 दिन 3 दिन पहले हमारा फ्रूट हार्वेस्ट हो गया, यानी कि 8 मंथ में बड्स आ गया था और हमारा 10 मंथ होने से पहले पहले हमारा फ्रूट हार्वेस्ट हो गया। उसी वैरायटी में ये फ्लावर ओपन हुआ पिछले 2 दिन पहले, ये फ्लावर अभी क्लोज हो गया है और फ्रूट बनने की प्रोसेस में है। आज बहुत बारिश थी 2 दिन पहले जब ये वीडियो शूट हुआ उस टाइम काफ़ी बारिश हो रही थी। तो ये लाइव एग्जाम्पल था आप लोगों से शेयर करने के लिए कि बेड आपके प्लांट के लिए कितना इम्पोर्टेंट है और एक अच्छा बेड आपके प्लांट की लॉन्ग लाइफ कैसे बढ़ा सकता है, इस चीज़ को भी हम कवर करेंगे। देखिए, आपको आप जब भी बेड बनाएं ज़मीन से 1 से 1.5 फुट ऊपर बनाएं।
बेड जब आप बना लोगे इसके बाद उसके ऊपर प्लांट लगाएं, यानी कि ज़मीन से डेढ़ फुट ऊपर, दो फुट ऊपर, अगर डेढ़ से, हाँ एक से डेढ़ फुट ऊपर अगर आप लगाओगे और आप ऐसी जगह इसका प्लांटेशंस करें जिस जगह पे पानी का भराव ना रहे, यानी कि आपका जो फार्म है उसमें ड्रेनेज सिस्टम अच्छा होना चाहिए। जैसे अभी आप देख पा रहे हैं, अभी बारिश हो रही है, काफ़ी बारिश हो रही है, हम फिर भी पानी हमारे बेड के नीचे है। जब जैसे ही बारिश बंद होगी ये पानी ड्रेनेज हो जाएगा, यहाँ से चला जाएगा, तो हमारा प्लांट की रूट्स में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर ये पानी भरा भी रहता है दो दिन तो भी हमारी रूट्स, हमारी जो सॉइल है, हमारा फर्टिलाइजर है, उसके अंदर है, ना कि नीचे ज़मीन में। तो ये बेनिफिट है आपको एक अच्छा बेड बनाने से, आपकी रूट्स जो हैं हमेशा ऊपर रहेगी।
गर्मी और सर्दी के टाइम पे आप आपके बेड की मल्चिंग कर दें, जिससे आपकी जो रूट्स हैं उनको फंगस ना लगे।
पे आप ऑलरेडी रूट्स ऊपर रहेंगी तो पानी से उनमें कोई भी फंगस नहीं लगेगी। इस प्लांट को अगर दो से तीन दिन पानी में डूबा रहेगा इसकी रूट्स, तो ये प्लांट फंगस इसको लग जाएगी और धीरे-धीरे ख़त्म होने लगेगा। ये बहुत ज़्यादा पानी सहन नहीं कर पाती है, कैक्टस प्रजाति है ये। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। अभी लास्ट वीडियो के बाद कुछ कमेंट्स हमें आ रहे हैं कि हमारे खेत में पहले बहुत ज़्यादा खरपतवार थी। उसका रीज़न है कि हमने इंटरक्रॉपिंग किया था और हमने अगस्त के महीने में फर्टिलाइज़र लगाया था, जो कि हमने नॉर्मल फर्टिलाइज़र लगाया था। तो जो गोबर का खाद होता है नॉर्मल, उसमें बहुत ज़्यादा खरपतवार होने के चांसेस होते हैं और उसी वजह से खरपतवार हुई थी। बट फिर भी हमने हमारे प्लांट के आसपास कोई भी खरपतवार नहीं हुई है। इस प्लांट की जो रूट्स हैं वो एक से डेढ़ फुट होती है, इससे ज़्यादा नहीं होती है। तो जो बाहर की खरपतवार है वो हमारे प्लांट में कोई इशू नहीं कर रही है। बट फिर भी आपको कोशिश करना है कि आपके फार्म में कोई भी खरपतवार ना रहे। ये आपके दोनों कमेंट्सों के जवाब हैं। कई सारी कमेंट्स थी खरपतवार को लेके, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। दूसरा मैंने आपको इसमें डिस्कस कर लिया कि आप लाइव देख ही पा रहे हैं कि बेड आपको इस तरीके से बनाना है। जब चुनाव करें ज़मीन का, जिस ज़मीन में आपको लगाना है, जिस जगह लगाना है, तो ट्राई करें थोड़े ऊंचे लेवल पे लगाएं। और अगर आपने मीडियम में लगाया है तो उसका ड्रेनेज सिस्टम ठीक कर लें ताकि उसमें जल भराव ना हो। तीसरा टॉपिक आया हमारा फ्रूट और वैरायटी। इसको लेके एक मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ, पूरा टॉपिक उस पर हम कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो जो हमारा रहेगा, क्योंकि हमने अभी हमारा फ्रूट भी हार्वेस्ट किया है, तो उसमें हमें क्या चीज़ प्लस पॉइंट रहे, क्या माइनस रहे, वो हम अगली वीडियो में पूरा डिस्कशन करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपके उन सारी चीज़ों के जवाब हम आपको अच्छे से दे पाएँ।
अभी शॉर्ट में सिर्फ आपको मैं ये चीज़ बोलना चाहूँगा किसान भाई, अगर आप कोई वैरायटी ले रहे हैं तो आप ऐसे किसान से लो जिसका फार्म आप जाके खुद विजिट कर पाएँ, उसका नर्सरी कैसे वो बना रहा है वो आप देख पाएँ, ट्रस्ट है, अगर वो आपको प्रॉपर बिल दे रहा है सारी चीज़ों का, आप तब लें। या आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं, छोटे लेवल पे कर रहे हैं, तो आप नर्सरी एक अच्छी रजिस्टर्ड गवर्नमेंट रजिस्टर्ड नर्सरी से प्लांट परचेज करें या फिर कोई ट्रस्टेबल किसान से प्लांट आप लें। आप खुद देख के आ चुके हैं कि उसके प्लांट अच्छे हैं, उसने खुद फ्रूट लिया है, फ्रूट साइज़ अच्छा है, उस, उसका बिक्स लेवल अच्छा है। दूसरी चीज़ है उस प्लांट की डिसीज़ कंडीशंस क्या हैं, वो कितने डिसीज़ को झेल पाता है, आपके वेदर को झेल पाएगा नहीं झेल पाएगा, इन सारी चीज़ों को अच्छे से चुनाव करें। प्लांट लेते टाइम कोई भी जल्दबाजी ना करें। अगर प्लांट अच्छा है तो इस फार्मिंग में आप सक्सेस हो सकते हो। अगर प्लांट गलत चुनाव कर लिया, सस्ते प्लांट के चक्कर में ना रहें। कई सारे किसान भाइयों के मैसेजेस भी आ रहे हैं, कॉल्स भी आ रहे हैं कि हमें thirty rupees, forty rupees, twenty rupees plant मिल रहा है। हाथ जोड़ के विनती है, प्राइस के चक्कर में आप आपके प्लांट के साथ कोई भी कंप्रोमाइज़ ना करें, क्योंकि इससे सीधा इफेक्ट आपको 18 महीने 20 महीने बाद जब आप फर्स्ट फ्रूटिंग लोगे तब आपको दिखेगा। एक हेल्दी प्लांट और एक अच्छा प्लांट आप, और जिस भी किसान से आप फार्म ले रहे हैं उसका फार्म की एज अच्छी होनी चाहिए, वो फ्रूटिंग ले चुका है, इसके बाद ही आप प्लांट का चुनाव करें। ये आपके जो भी आज के सवाल थे उन सभी का जवाब है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, जानकारी समझ में आई होगी। फिर भी अगर किसी किसान भाई का कोई भी क्वेश्चन है, कोई क्वेरीज हैं, हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। अगला जो हमारा विषय रहेगा वो फ्रूट साइज़ को लेके रहेगा, क्योंकि कई सभी किसानों के माइंड में ये है कि अगर मेरा फ्रूट साइज़ बहुत अच्छा है तो ही मैं अच्छा बेनिफिट्स इस फार्मिंग से कर सकता हूँ। ये ठीक भी है और कहीं ना कहीं ये गलत भी है। ये सारे डाउट्स हम नेक्स्ट वीडियो में डेफिनेटली क्लियर करेंगे। तो अभी के लिए इतनी ही जानकारी थी, यही आपके सभी के सवाल थे जिनके जवाब उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को मिल गया होगा। किसान भाइयों, वीडियो को काफ़ी सारा प्यार दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और इसके अलावा भी कोई क्वेरीज क्वेश्चंस हो तो व्हाट्सअप कर सकते हैं, कमेंट्स कर सकते हैं, और आपके कुछ भी सुझाव हैं तो वो बिल्कुल हमें आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगर आपका कोई सजेशन है, हमारे फार्म में अगर आपको कुछ इश्यूज दिख रहे हैं या कुछ चेंज आपको लग रहा है कि होना चाहिए, बिल्कुल आप हमें दें। हम एक यूनिट की तरह काम करना चाहते हैं, इसीलिए हर एक जानकारी हम हमारे चैनल पे शेयर कर रहे हैं, ताकि हम भी आपसे कुछ सीखने को मिले हमें भी, और हम भी अपने आप को proper time to time modify कर पाएँ।
इस दिसंबर जनवरी में हमारा न्यू फार्म लगने वाला है, ये जानकारी मैं आज आपको दे देता हूँ। आने वाले दो महीने तीन महीने के अंदर हम हमारा एक और अच्छा फार्म बना रहे हैं। अच्छा टारगेट लेके चल रहे हैं, लगभग 500 से 600 पोल का प्लान है। बाकी जो भी होगा टाइम टू टाइम हम आपको अपडेट करेंगे। तो कोई भी सुझाव है आपके पास तो बिल्कुल हमें WhatsApp करें और हमारे साथ आपकी जानकारी भी शेयर करें। किसान भाइयों, इसी आशा के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं जल्द से जल्द एक न्यू वीडियो के साथ। और फ्रूट साइज़ का जो इश्यूज है, जो क्वायरीज हैं, वो भी हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे।